चलिए दोस्तों, आपको कुछ अलग तरीके से बताते हैं कि एकत्र का विलोम शब्द क्या होता है और आज की इस वीडियो के अंदर आपको एकत्र के विलोम शब्द के बारे में हम अच्छी से अच्छी जानकारी देंगे। आप बस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। हम आपको सबसे पहले बता देते हैं कि विलोम शब्द किसे कहते हैं, ताकि आप एकत्र के विलोम शब्द को अच्छी तरह से याद कर सकें। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि वे शब्द जो एक दूसरे के विपरीत या उल्टा अर्थ देते हो उन्हें विलोम शब्द कहते हैं। और वहीं पर अगर हम एकत्र के विलोम शब्द की बात करते हैं तो दोस्तों आपको बता देते हैं कि हिंदी व्याकरण के अनुसार एकत्र का विलोम शब्द विकीर्ण होता है। यानी दोस्तों एकत्र का विलोम शब्द विकीर्ण होता है और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि एकत्र का विलोम शब्द विकिरण होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन्हें और भी अधिक अच्छी तरह से याद करना चाहते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि एकत्र का अर्थ क्या है और विकिरण का अर्थ क्या होता है। तो आइए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि एकत्र का अर्थ क्या होता है। दोस्तों एकत्र का हिंदी में अर्थ होता है इकट्ठा, यानी जो एक साथ रहता है या एक स्थान पर इकट्ठा रहता है वह एकत्र होता है। और वहीं पर अगर हम विकिरण के अर्थ की बात करते हैं तो दोस्तों विकिरण का हिंदी में अर्थ होता है फैलाया हुआ या छितरा हुआ, यानी जो इकट्ठा नहीं होता है बल्कि फैला हुआ रहता है या बिखरा रहता है तो वह विकिरण होता है। तो इस तरह से दोस्तों आपने अब समझा कि एकत्र का अर्थ क्या है और विकिरण का अर्थ क्या है, तो आप अब ये और भी अधिक अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि एकत्र का विलोम शब्द क्या होता है। तो आइए दोस्तों अपने एक बार इसके बारे में फिर से बात करते हैं कि एकत्र का विलोम शब्द क्या होता है। तो दोस्तों जरा ध्यान से सुनिए कि हिंदी व्याकरण के अनुसार एकत्र का विलोम शब्द विकिरण होता है, यानी दोस्तों एकत्र का विलोम शब्द विकिरण होता है। और यह आपको अच्छी तरह से याद करना है, जिसके लिए आप भी हमारे साथ दोहराएं कि एकत्र का विलोम शब्द विकिरण होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।